दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती परीक्षा यानी सुपर टेट परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, यूपी टेट, सी टेट या फिर किसी अन्य राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग मनोविज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो कि साल दर साल हमेशा परीक्षा में रिपीट होते रहते हैं। तो इस वीडियो को आप लोग खुद के आकलन के तौर पर ले सकते हैं। इस वीडियो में कुल 10 प्रश्नों को इंक्लूड किया गया है। आप वीडियो के अंत में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इन 10 प्रश्नों में से आपके कुल कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि शिक्षक भर्ती परीक्षा या फिर यूपी टेट सीटेट से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां इस चैनल के माध्यम से दी जाती हैं। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसके द्वारा बनाई गई? आप लोगों ने उत्तर सोच लिया होगा। इसका सही उत्तर है विल्हेम वुंट के द्वारा, जो कि जर्मनी के निवासी थे और इन्हीं के द्वारा अठारह ईस्वी में 1879 में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला बनाई गई थी। तो उत्तर हो जाएगा विल्हेम वुंट के द्वारा। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि 16वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना जाता था, ठीक है। उसके बाद से 17वीं शताब्दी आते आते मनोविज्ञान को मन का विज्ञान माना जाने लगा। उसके बाद से 19वीं शताब्दी आई, 19वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना जाने लगा और उसके बाद से 20वीं शताब्दी में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाने लगा। तो ये भी प्रश्न कभी-कभी पूछे जाते हैं कि किस शताब्दी में मनोविज्ञान को किसका विज्ञान माना जाता था। तो ये सभी चीज़ें आप लोग माइंड में रखिएगा। और जैसा कि प्रश्न में ये था कि प्रथम प्रयोगशाला किसके द्वारा बनाई गई, तो आपका उत्तर हो जाएगा विल्हेम वुंट। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दूसरा प्रश्न था कि प्रायोगिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? इसका उत्तर हो जाएगा विल्हेम वुंट। क्यों? क्योंकि चूंकि विल्हेम वुंट के द्वारा ही प्रथम प्रयोगशाला का निर्माण किया गया था और इसी वजह से इनको प्रायोगिक मनोविज्ञान के जनक के रूप में भी जाना जाता है। हमने अभी तक क्या पढ़ा कि विल्हेम वुंट जो थे वो विश्व में प्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित किए थे। लेकिन अगर प्रश्न में यही पूछे कि भारत में पहली बार किसके द्वारा मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की गई, तो आपका उत्तर बदल जाएगा। ठीक है, आप लोग अपना उत्तर सोच लीजिए। प्रश्न है कि भारत में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसके द्वारा बनाई गई थी? आप लोगों ने उत्तर सोच लिया होगा। इसका सही उत्तर है एन एन सेन गुप्ता। अगर पूरे नाम की बात की जाए तो नरेंद्र नाथ गुप्ता, नरेंद्र नाथ सेन गुप्ता के द्वारा भारत में पहली बार मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की गई। सन 1916 में इनके द्वारा कोलकाता यूनिवर्सिटी से ये संबंधित थे और वहीं पर इनके द्वारा पहली बार भारत में मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की गई थी। ठीक है, आप लोग हमेशा याद रखिएगा, विश्व की अगर बात की जाए, पहली बार अगर बात की जाए, पूरे विश्व में पहली बार बात की जाए तो विल्हेम वुंट होंगे 1879 में, और अगर भारत में पहली बार बात की जाए तो नरेंद्र नाथ सेन गुप्ता होंगे 1916 में, कोलकाता यूनिवर्सिटी से ये संबंधित थे, वहाँ के ये प्रोफेसर थे। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान में संरचनावाद के जनक के रूप में किसे माना जाता है? ध्यान दीजिएगा, मनोविज्ञान में संरचनावाद के जनक किसे कहा जाता है? आ, आप लोगों ने उत्तर सोच लिया होगा, तो इसका सही उत्तर होगा विल्हेम वुंट। देखिए, कभी-कभी ऑप्शन में विल्हेम वुंट नहीं दिया रहता है और ईबी टिचनर दिया रहता है। ईबी टिचनर जो थे वो विल्हेम वुंट के शिष्य थे, मतलब उनके स्टूडेंट थे। तो कभी-कभी विल्हेम वुंट ना देकर के ईबी टिचनर भी दिया रहे तो ईबी टिचनर भी ऑप्शन सही है, लेकिन अगर दोनों ऑप्शन में दिया रहे तो विल्हेम वुंट आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, मनोविज्ञान में संरचनावाद के जनक किसे माना जाता है? विल्हेम वुंट को। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान में मनोविश्लेषणवाद के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? आप लोगों ने प्रश्न सुन लिया, आप लोगों ने उत्तर आ, सोच लिया होगा। इसका सही उत्तर होगा सिगमंड फ्रायड को। सिगमंड फ्रायड मनोविज्ञान में मनोविश्लेषणवाद के जनक के रूप में जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान में व्यवहारवाद के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? व्यवहारवाद आप लोगों ने बहुत पढ़ा होगा। व्यवहारवाद, जब व्यवहार का विज्ञान किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? बीसवीं सदी में जेबी वॉटसन के द्वारा। तो इन्हीं को व्यवहारवाद का जनक माना जाता है मनोविज्ञान में। तो आपका उत्तर हो जाएगा जेबी वॉटसन मनोविज्ञान में व्यवहारवाद के जनक के रूप में जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान में गेस्टाल्टवाद के जनक कौन है? आप लोगों ने उत्तर सोच लिया होगा। इसका सही उत्तर है वर्दिमीर। वर्दिमीर को मनोविज्ञान में गेस्टाल्टवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। बात करेंगे अगले प्रश्न की, मनोविज्ञान में प्रकार्यवाद के जनक कौन है? तो विलियम जेम्स को प्रकार्यवाद के जनक के रूप में मनोविज्ञान के प्रकार्यवाद जनक के रूप में जाना जाता है। किसको? विलियम जेम्स को। तो प्रकार्यवाद के जनक कौन हो गए? विलियम जेम्स। फिर अगला प्रश्न ये आता है कि शिक्षा मनोविज्ञान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? देखिए, शिक्षा मनोविज्ञान यानी शिक्षा में मनोविज्ञान का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग जिन्होंने किया होगा उसी को शिक्षा मनोविज्ञान का जनक कहा जाएगा, जिन्होंने पहले किया होगा। तो जो थॉर्नडाइक थे उनके द्वारा ही शिक्षा में मनोविज्ञान से संबंधित बहुत सारे सिद्धांत दिए गए हैं और हर वो चीज़ पर उन्होंने कार्य किया हुआ है। इसी वजह से थॉर्नडाइक को शिक्षा मनोविज्ञान के जनक के रूप में जाना जाता है। ठीक है, शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन हो गए? थॉर्नडाइक हो गए। अब अगला प्रश्न है कि आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विलियम जेम्स। विलियम जेम्स को आधुनिक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपके कुल 10 प्रश्न समाप्त होते हैं। आपके कुल कितने प्रश्न सही हुए हैं कमेंट जरूर करिएगा और साथ ही इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा CTET, UPTET, supertet परीक्षाओं की अगर आप तैयारी करते हैं तो बने रहिएगा ऐसे ही इस चैनल के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।